हेलो गाइस मेरा नम है चंचल और आप देख रहे हैं चंचल एक्सपेरिमेंट गाइस आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बना कर दिखाएंगे डेकोरेशन वल्प जो आप भी इस दीवाली यूज कर सकते हो क्योंकि दीवाली है वो कुछी दिनों में आ जाएगी तो आप भी ऐसा बना कर यूज कर सकते हो उसे हम बनाएंगे रोटेड लाइट जो चारो तरफ रोटेट करेगी उससे आप लोग कलर भी ले सकते हो यानि क वो RGV LED के साथ आप लोगों को बना कर दखाएंगे तो गैस अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सकाइब कर लें गैस तो बिना देर की वे गैस बिना ना करते हैं स्टार्ट गैस हमें यहाँ पर सबसे पहले एक PVC पाइप लेना है जो हमने यह लिया हुआ है यह है चार इंची का पाइप तो फटा फट से गैस हम इसमें से थोड़ा कट कर लेते हैं और उसमें हम कैप लगा लेते हैं तो गैस हमने यहाँ पर थोड़ा सा कट करके इसमें गोल सरकल करके एक दम से इसमें हमने सेट कर दिया है तो गैस आब हम यहां पर लगाएंगे RGB LED そう फटा फट से से हम फोड़े छोटे चोटे यहां पर एक पर होल कर लेते हो तो गैस यह है RGB LED लेख सकते हो यह हम लगाएंगे यहां पर इसको हम यहां पर फटा फट से होल कर लेते हैं फिलम करते हैं इनको फिट तो गैस इसमें हमने छोटे-छोटे होल कर लिये हैं अब हम इस इनमें लगाएंगे आरजीवी एलेडी जो हमने ये ले लिये हैं यहां पर आरजीवी एलेडी है इसको फटा-फट से यहां पर फिट कर लेते हैं इससे पहले यहा इसके बराबर का यहां पर एक खूल करना है, यह हमने खराब गूल बल्ब से निकाला है, जो रोटेड बल्ब आता है, डेकुरेशन उसमें से हमने इसको यूज किया है, यानि कि इसको निकाला है, इसका हम यहां पर यूज करेंगे, तो यहां पर फटाफट से खूल कर लेते गाइस, यहाँ पर वड़ा सा हूल कर लिया है. मौनने वच्वारार को सेट करेंगे. तो गाइस, यह नहीं पर मौनने मौन लगा दिया है उसकी जो राड आए एक साइड ड़ी तो अमlar, यहाँ पर एक ये बंद हो रहा है तो हम यहां पर इसके पास में यहां पर होल कर लेते हैं तो यहां पर यह सैट नहीं होगा तो गाइस हम फटा फट से इसके पास में खोल कर लेते हैं यहां पर इसकी बलदी यहां पर कहीं तो गाइस यहां पर हमने एक एश्ट्रा इधर होल कर दिय यहां पर हम लगाएंगे यह RGB LED इनके हम connection करेंगे पिलस का पिलस और माइनस का माइनस जो इसमें बड़ी लेग है वो फिलस होती है यह छोटी लेग है यह माइनस होती है तो guys हम यहां पर फटा-फट चे इनको connection करेंगे इसके guys यहां पर हमने इन LED को लगा दिया है फटा-फट से इनके कर लेते हैं connection तो फटा-फट से हम इनके connection करते हैं guys इसके यहां पर हमने connection कर दिये हैं और यहां पर यह पिलस और माइनस इसके बाहर निकाल लिए है तो guys अब हम यहां पर एक सुच लगाएंगे on-off के लिए यहां पर हम फटा-फट से चिटकनी का group cutting कर लेते हैं यहां पर guys देख सकते हैं group cutting कर लिए हमने इसको हम यहां पर set करेंगे ऐसे करके यहां पर हम इसे set करेंगे तो guys हम यहां पर यह लगाएंगे इसको हम यहां पर use करते हैं यह gear motor है इसको हम यहां पर ऐसे करके set कर लेते हैं और इसको हमने यहां पर एकदम से लगा दिया है अच्छे से और यहां पर हम लगाएंगे यह charger की circuit है तो हम इसमें यहां पर लगाएंगे direct इसे 32 से आप लोग light से चला सकते हो तो आप लोग इसे rechargeable भी बना सकते हो लेकिन हम इसको यहां पर light से चलाने वाले हैं तो यहां पर हम यह charger का mother board ले गाए है तो फटाफट से हम इसकी भी यहांपर connection भी कर लेते हैं यहांपर guys आफ लोगों को plus minus दिखाई दे रहा होगा तो फटाफट से हम plus का plus minus का minus फटाफट से इसमें कर लेते हैं तो guys यहांपर इसके सारी connection हो चुके हैं और यहां पर हमने यह सुच की जगा पर एक रेजिस्टेंस लगा दिया ताकि मॉटर और हमारी यहां पर RGB LED फोके ना बोल्टेज ज़्यादा भी आएंगे तो वहां पर फोके गई नहीं यह तो अब हम गाइस यहां पर लगाते हैं बाहर के लिए यहां पर डोरी लगा देते हैं तो यहां पर हम इस डोरी का यूज करेंगे आप चाहो तो अलग भी डोरी लगा सकते हो इससे हम लाइट से यूज मिलेंगे तो फटा फट से हम यहां पर भी इसके कनेक्शन कर देते हैं इसके यहां पर सारी कनेक्शन हमने कर दिये हैं, अब हम करते हैं इसको सेट इसको हम ऐसी जगह पर सेट करेंगे, जहां यहां पर कोई इसका जो बाहर है वो कहीं पर टच ना हो, हम इसको यहां पर फटा-फट से सेट कर लेते हैं, और इसमें हम बाहर से लगा देते हैं, एक क कर देते हैं फटाफट से घइस यहां पर एक्दम से complete हो चुका है अब हम इसका है लगाएंगे जो rotate बल्फ होता है उसी का हमने यहां पर यह लिया हुआ है एक तो यहां पर हम फटाफट से इसको ऐसे करके set करेंगे motor में तो यहाँ पर हम थोड़ा glue gun लगा देते हैं ताकि यहाँ पर यह हमारा motor है अच्छे से set हो जाए इसमें और अब हम इसको set कर देते हैं और यह यहाँ पर बीचों बीच एकड़म से set हो चुका है गैस यह एकड़म से बन चुका है अब हम करते हैं इसका test हमने यहाँ पर इस बाहर में दो से बीस voltage दे दिये हैं अब हम यहाँ पर सुच को on करते हैं देख सकते हैं यह हमारा decoration वल्प बन चुका है देख सकते हैं यह rotate कर रहा है अब हम करते हैं अपने स्टीडियो में अंधेरा तब आप लोगों को दिखाते हैं कि कितने अच्छे से ये वर्क कर रहा है गाइस हमने यहां पर अंधेरा कर दिया है जो हमने यहां पर सर्केट लगाई हुई थी उसका यहां पर वल्प जल रहा है अब हम करते हैं इसको on तो देख सकते हैं गाइस यहाँ पर उपर lander की और आप लोग देख सकते हैं काफी अच्छे से यहाँ पर यह work कर रहा है तो गाइस काफी अच्छे से दिखाई पड़ रहा होगा आप लोगों को उपर कितने अच्छे से यहां पर यह rotate कर रहा है और यहां पर आप लोग front पे देख सकते हैं इधर पर देख सकते हैं काफी अच्छे से यहां पर यह color में इसके देख सकते हैं काफी अच्छे से यहां पर भी चल रहा है यह देख सकते हैं पर कितने अच्छे सी यह कलर दे रहा है है कर यहां पर देख सकते हैं इतने अच्छे सी यहां पर आप लोग उ birका फ़ारा होगा यह ति यहोई ay यहां पर यह रोटेड्व लाइट बन चुकी या आप लोग तूरे रूम में यहां कि इस टीडियूम देख सकते हैं कितने अच्छे सी ये कलर दे रहा है कि इतना अच्छा लग रहा है यहां पर इस दीवाली गाइस आप भी ऐसा बनाकर यूज कर सकते हैं देख सकते हैं कितने अच्छे से यहां पर इसके कलर है वो चारो तरफ घूम रहे हैं वो काफी अच्छे से यहां पर इस लेंटर में आप लोग ऊपर की और देख सकते हैं कितने अच्छे से यहां पर यह गुल गुल दिखाई दे रहे होंगे आपको यहां पर हर कलर आप लो बना कर दिखाई हुई है तो गाइस हमारी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी जो हमने ये आप लोगों को रोटेड लाइट डेकोरिशन ये लाइट आप लोगों को बना कर दिखाई है ये बिलकुल कबार से हमने आप लोगों को बना कर दिखाई है ऐसी बना कर इस दीवाली आप भी यूज़ कर सकते हैं तो यह लाइट हमारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में लिखकर हमें जरूर बताना गाइस दीवाली है वो आने वाली है हमारे और हमारे टीम की तरफ से आप सभी को हैपी दीवाली एडवांस में तो गाइस हमारी यह डेकोरियसन लाइट आप लोगों को कैसी लगी इसका लोग है वो काफी अलग दिया हुआ है हमने वो काफी जगने में यह चलती है काफी अच्छे से चलती है आप लोगों ने तो इसका टेस्ट देख लिया है तो यह हमारी आप लोगों को कैसी लगी लाइट कमेंट में लिखकर हमें जरूर बता नागा अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आकन दवा देंगा इस तो फिर में लेंगे अगली वीडियों तब तकली राइश नमस्कार बंदे वात्रा